हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ साबूदाना वड़ा, जो कि बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही आसान है, बहुत अच्छे से बनने वाली है। तो चलो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, सब में पहले मैंने एक पाव साबूदाना लिया था, इसे मैंने अच्छे तरीके से भिगो लिया है। एक पाव से थोड़ा सा ज़्यादा था ये, रात भर मैंने इसे भिगो लिया था पानी डालकर। जितना साबूदाना है उसके ऊपर हमें डेढ़ इंच पानी रहना चाहिए, उतना डालकर हमें रात भर भिगोना चाहिए। तो मैंने इसे निकाल लिया है प्लेट में। अब इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून जितना मैं जीरा, आधा टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो। उसी के साथ चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं, देख सकते हो आप लोग। और जो है उसी के साथ अब हम क्या करेंगे, ये कटा हुआ बारीक जो है एक डेढ़, एक से डेढ़ मुट्ठी जितना हरा धनिया और जो है ये पीनट्स है, यानी कि मूंगफली जो है वो भून कर मैंने इसे देखिए इस तरीके से मोटा मोटा पीस लिया है। और ये भी मैं डाल रही हूँ। ये मैंने एक कटोरी ली थी छोटी भरकर, इसे भी मैंने डाल दिया है। उसी के साथ जो है आलू उबले हुए चार से पाँच मैंने छोटे मतलब थे ये आलू, ज़्यादा बड़े भी नहीं, यानी कि एक पाव के करीब ही ये आलू भी, एक से डेढ़ पाव तक। बस इसे भी मैंने अच्छे तरीके से बॉईल कर लिया है। अब इसे देखिए इस तरीके से फोड़ कर जो है अच्छे से हमें क्या करना है, सारे जो है मसाले को मिक्स कर लेना है। देख सकते हो आप लोग माशाल्लाह इसी तरीके से जो है हमें आराम आराम से मिक्स करना है। देख सकते हो ये इस तरीके से मैंने मिक्स करके ये देखिए एक डो की तरह इसे तैयार कर लिया है, देख सकते हो आप लोग। तो अब हम क्या करेंगे, इसके जो है छोटे-छोटे जो है राउंड शेप में टिक्कियाँ बना लेंगे। तो छोटे-छोटे आप छोटे बड़े जैसा आप चाहो उस तरीके से बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है बड़े बनाना। मैं थोड़े से जो है मीडियम साइज़ के बना रही हूँ, ज़्यादा बड़े भी नहीं छोटे भी नहीं। तो ये इसी इसके साथ मैंने थोड़ा सा तेल लिया है। तेल हाथ पर मैं जो ये लगा रही हूँ ताकि जो है हमारे वड़े चिपकेंगे नहीं हाथ पर बनाते वक्त। देखिए इस तरीके से हमें बना, बनाना है। तो बस देखिए इस तरीके से हमें क्या करना है, हाथ में बीच में रखकर प्रेस करना है, तभी ये हमारे जो वड़े अंदर से फूलेंगे। इसमें सोडा वगैरह कुछ नहीं डाला है। तो देख सकते हो ये एक इस तरीके से रेडी कर लिए है। तो सारे मैं इसी तरीके से रेडी कर लूँगी। आराम आराम से जो है हमें हथेली के अंदर रख कर इसे प्रेस करना है। तो चलो मैं क्या करती हूँ, जो है तेल लगा लगा कर आराम से जो है इसे प्रेस करके बना लेती हूँ सारे वड़ों को। इसी तरीके से आपको भी बनाना है। तो चलो मैं सारे बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हो फ़िलहाल मैंने इतने ही वड़े बनाकर रेडी किए क्योंकि मुझे इतने की ज़रूरत थी, बाकी का मैंने फ्रिज में रख दिया है। और दूसरे साइड मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल को पहले अच्छे तरीके से गरम कर लेना है, फिर उसके बाद जो है गैस को मीडियम करना है। ज़्यादा फास्ट गैस पर नहीं बनाना है। वड़े क्या है ऊपर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे पर अंदर से कच्चे रहेंगे, इस बात का आप ध्यान रखें। तो इसी तरीके से सारे वड़ों को हम लोग इसके अंदर डालेंगे तेल में और गैस को मीडियम कर कर हमें इसे चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेना है।
तो ये देखिए चार मिनट से चार पाँच मिनट हो चुके हैं, चार से पाँच मिनट। अब मैं इसे पलटी करके फिर से जो है अच्छे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। तो देख सकते हो माशाल्लाह हमारे वड़े जो है इसका कलर कितना अच्छा आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन आया है और बहुत ही अच्छे फूले फूले बने हैं हमारे वड़े। तो इस रमज़ान आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल रेसिपी है और खाने में तो बहुत ही अच्छी एकदम क्रिस्पी बनती है। आप इसके, इसे जो है दही के साथ या दही की जो चटनी आती है उसके साथ भी खा सकते हो। और अगर और आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार वीडियो के साथ। देख सकते हो माशाल्लाह कितने अच्छे हमारे वड़े बने हैं, एकदम गोल्डन कलर आया है इसका और खाने में एकदम क्रिस्पी है, अंदर से भी बहुत अच्छे फूले हैं। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।